नमस्कार फ्रेंड्स, आज त्राटक मेडिटेशन के बारे में जानेंगे। मैं पिछले थोड़ा वीडियोस में मेडिटेशन सिखाई और प्राणायाम सिखाई, योगा फॉर मेडिटेशन, योग निद्रा ये पूरा सिखाई। सो त्राटक मेडिटेशन ये इंग्लिश में बनाई मैंने, हिंदी में तो अभी तक नहीं बनाई थी, तो मैंने सोचा कि हिंदी में भी आपसे शेयर कर लूँ। बहुत बढ़िया पावरफुल, मेरा तो फेवरेट मेडिटेशन है त्राटक मेडिटेशन। सो मेरे नाम, मेरे बारे में जानना चाहते हो, मेरा नाम है doctor Devika Bhatnagar. I am a soft skills trainer and motivational speaker. Yoga meditation के बारे में मेरे मेरे पास जितना भी जानकारी है वो तो आपके सामने शेयर करते जा रही हूँ। तो चलिए आप, आप त्राटक मेडिटेशन के बारे में देखेंगे। त्राटक का मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट को लेके उसके ऊपर बिना आँख पलटे उसके ऊपर फोकस करना है। Continuously staring at one object, कुछ भी चीज़ के ऊपर। सो, इसमें अलग अलग त्राटक है। सो, त्राटक मेनली हमारा आई साइट इम्प्रूव करने के लिए बहुत बढ़िया काम करता है। आई साइट इम्प्रूव होगा और अगर आप, आपको आई साइट नहीं हो कभी आएगा ही नहीं। आइस बहुत हेल्दी अच्छा रहेंगे। और इंसोमनिया, जिसको इंसोमनिया प्रॉब्लम है, नींद नहीं आती, एक बीमारी है, ये लोगों के लिए तो ये तो एक बून है त्राटक मेडिटेशन। बहुत अच्छा काम करता है इंसोमनिया में प्रॉब्लम में एंड कंसंट्रेशन बढ़ाने में और अच्छा मेमोरी मेमोरी पावरफुल रहने में, इसमें भी बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा ये त्राटक मेडिटेशन में। सो, कहाँ करना चाहिए? जनरली त्राटक मेडिटेशन अपना रूम में, थोड़ा रूम पूरा डार्क पीसफुल करके, पीसफुल, कोई डिस्टर्बेंस ना हो, ऐसा रूम सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करके वहाँ आराम से आप बैठ जाइए। And one more important thing, जब त्राटक मेडिटेशन करते हैं मूवमेंट नहीं होना, बॉडी हिलाना नहीं, इधर उधर हिलाना, उधर देख रहे इधर देख रहे, बिल्कुल नहीं। एक पोजीशन लेके बॉडी स्ट्रेट रख के, कंधे झुकना नहीं, आँख भी स्ट्रेट रख के ये त्राटक मेडिटेशन करना चाहिए। और बैठने का पोजीशन है, कोई भी नॉर्मल आसन में बैठ सकते, पद्मासन, सुखासन, वज्रासन में बैठ सकते। अगर नीचे नहीं बैठ पाए तो चेयर में बैठ सकते हैं, कुर्सी लेके कुर्सी के ऊपर भी बैठ सकते हैं। और हाथों को हमेशा चिन्ह मुद्रा में रखना है। ये चिन्ह मुद्रा है, ये दो फिंगर्स, इंडेक्स फिंगर और थंब फिंगर, ये दो फिंगर्स को जोड़ के ऐसे ये अपना थाई पे रखिए, थाई पे यानी नीज पे रखिए, रख के स्ट्रेट बैठ जाइए। ये पोजीशन है। और त्राटक मेडिटेशन के बारे में जानेंगे। थ्री टाइप्स ऑफ मेजर तो तीन है। फर्स्ट वाला है इनर त्राटक। इनर त्राटक एक ही त्राटक है, हम आंख बंद करके करेंगे, बाकी पूरा त्राटक आँख खोल के ही करना है। इनर त्राटक आँख आँख बंद करके, आँख बंद करके क्या करेंगे हम, आँख बंद करके हमारा फोकस पूरा इधर ही रहना, बिंदी जहाँ बिंदी लगाए ना, मतलब दो आईब्रोज के बीच में हमारा फोकस रहेगा।
ओके, सो हमारा फोकस ऐसे, जैसे कि ऐसे देखिए, कुछ भी नहीं सोचना, आराम से बिना हिले एक जगह पे बैठ के हमारा फोकस पूरा आईब्रोज के, दो आईब्रोज के बीच में फोकस करना। आप महसूस करिए कि कोई टेंशन नहीं है, कोई तन, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, पीसफुल लग रहा है, ऐसा महसूस करते हुए खाली इस पे फोकस करना है। ये सबसे ज़्यादा आसान मेडिटेशन है, आसान तरीका है त्राटक में, इनर त्राटक। इसमें कोई टेंशन ही नहीं है। सो ये है इनर त्राटक, ये आँख बंद करके करेंगे, बाकी पूरा त्राटक में आँख खोलेंगे। सेकेंड वाला त्राटक है मिडिल त्राटक। मिडिल त्राटक में पूरा हम आँख खोल के करेंगे। ये इनर मिडिल त्राटक में तीन तरीके हैं। फर्स्ट वाला है डॉट त्राटक। डॉट मतलब कोई ना कोई बिंदु, एक छोटा सा डॉट ले, डॉट डॉट पे फोकस करेंगे हम। ये डॉट कहाँ पे रखना, हमारा आइस, एग्जैक्टली आइस का ऑपोजिट में one one and half feet का डिस्टेंस के ऊपर एक डॉट लगाइए और डॉट पे फोकस करना है। जैसे कि ये है, जैसे मैंने एक पेपर में डॉट लगा दिया, दिखाई दे रही है आपको? ओके, सो ये डॉट को ना one one and half feet का डिस्टेंस में एग्जैक्टली ऑपोजिट में मैं रख के ऐसे कहीं ना कहीं वॉल पे कहीं ना कहीं मैं इसको पेस्ट कर दूँगी, करके उसको एग्जैक्टली आइज़ के सामने फोकस करना है। आइज़ को ब्लिंक नहीं करना, आँख को बंद नहीं करना। मेन त्राटक का इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। इसको बिना आँख बिना आँख झपके ऐसे जितना देर हो सके तो उतना देर आप इस पर फोकस करेंगे। ये है डॉट त्राटक। डॉट त्राटक करते वक्त हमेशा याद रखिए, शुरू में आपका आँख में बर्निंग होगा, थोड़ा जलन लगेगा, आँखों में पानी भी आएगा, इसमें कोई परेशानी होने की ज़रूरत नहीं, ज़बरदस्ती कभी नहीं करना। इनिशियली होगा वो, तो सपोज से हाफ मिनट कर लिया, बहुत बड़ी बात है। इसके बाद स्लोली आप एक मिनट, दो मिनट या पाँच मिनट तक कर सकते हैं। सपोज से आधा घंटा भी करना करने वाले हैं, आधा घंटा कंटिन्यूस नहीं करते। सपोज से दो मिनट कर लिया, इसके बाद आँख रेस्ट कर लिया, ऐसे आँख झपक के, फिर इसके बाद फिर शुरू कर दिया। आ, मतलब जब जब आपने करा है उसको कैलकुलेट करेंगे। पाँच मिनट भी ऐसे कर सकते हैं आप। पाँच मिनट आप जितना देर आपने करा, सपोज से एक मिनट कर लिया, इसके बाद आँख झपक लिया और एक मिनट कैलकुलेट कर लिया, फिर सेकेंड शिफ्ट में फिर से शुरू कर दिया आपने, वो सपोज से वो दो मिनट कर लिया, उधर एक मिनट इधर दो मिनट, मतलब टोटल मिला के कुल मिला के तीन मिनट हो गया, और दो मिनट कर लिया थोड़ा रेस्ट करके, मतलब टोटल पाँच minute, one plus two plus two, पाँच मिनट आपने त्राटक कर लिया। कौन सा? बिंदु त्राटक। ऐसे कैलकुलेट करके बिना आँख झपटे वन एंड हाफ डिस्टेंस में एक छोटा सा डॉट लगा के आप उस पर फोकस करिए। सबसे ज़्यादा आसान तरीका है ये, इजी है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है ये। सेकेंड वाला त्राटक इसमें है लाइट और कैंडल त्राटक।
ये वाला तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि रूम पूरा डार्क होना बहुत ज़रूरी है। एकदम डार्क कर दीजिए, लाइट्स ऑफ, कर्टन डालिए, कहीं से भी कुछ, कहीं से भी लाइट आना नहीं चाहिए, डार्क करके। इसके बाद लाइट दिया लीजिए आप, दिया बहुत ही अच्छा बेस्ट है। कैंडल भी रख सकते हैं, कैंडल से ज़्यादा दिया एडवाइजेबल है, क्योंकि कैंडल लगा दिया तो हम ये, ये लेवल पे हम देखना ना, फोकस करना है। कैंडल लगा लिया बड़ा सा, वो मेल्ट होके मेल्ट होके छोटा हो जाएगा, तो फिर हमारा आइस नीचे जाएगा। ये त्राटक में, स्पेशली मिडिल त्राटक में हमारा फोकस आइस के अपोजिट में रहना, इतना डिस्टेंस पे रहना है, नीचे नहीं होना, ऊपर नहीं होना, समझ में आ रही? इसलिए डॉट भी मैंने बोला कि ये डिस्टेंस में रखिए, तो ये वाला ऐसे करना। इसलिए कैंडल से बेटर है, बेहतरीन आप दिया रखिए। दिया में भी तिल का ऑयल लगा सकते, यानी नीम का ऑयल, ये बेटर है, तो ये आँखों को भी अच्छा है। तो लगा के आप डॉट दिया का त्राटक, लाइट त्राटक और कैंडल त्राटक बोलते, ये कर सकते हैं आप। बहुत ही अच्छा त्राटक है, बहुत फ़ायदा भी होगा। आप एक बार ट्राई तो करिए, इसके बाद आप अपने आप बोलेंगे। और थर्ड वाला, इसी में मिडिल त्राटक में थर्ड वाला है मिरर त्राटक। मिरर त्राटक बहुत लोग करते हैं, ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, मगर मिरर त्राटक भी है। क्या करना है, मिरर यानी दर्पण, दर्पण के सामने जाके खड़े होके अपने आप को ये डिस्टेंस में इधर ही, मतलब अपना आईज अपने आप को फोकस करना है, आई कांटेक्ट रख के अपने आप को देखना है कंटिन्यूसली, बिना आँख झपके कंटिन्यूसली। ये है दर्पण त्राटक यानी मिरर त्राटक, बहुत ही अच्छा ये भी। सो मिडिल त्राटक कंफर्टेबल सब जने कर सकते हैं। फर्स्ट हमने डॉट त्राटक से सोच लिया, I mean बात बारे में बात करा, डॉट त्राटक, कैंडल और दिया त्राटक एंड मिरर त्राटक, दर्पण त्राटक, ये तीनों में कुछ भी आप आराम से कर सकते हैं। एंड इवन इनर त्राटक, त्राटक भी फर्स्ट वाला हमने डिस्कस करा ना, वो वाला भी किसी का मदद की ज़रूरत नहीं है, मैंने जैसे बताया ऐसे आप कर सकते हैं। और थर्ड वाला आउटर त्राटक, मेजर वाला थर्ड आउट, आउटर त्राटक, आउटर त्राटक में तीन टाइप का त्राटक है, मगर ये आउटर त्राटक बिना किसी गुरु का गाइडेंस नहीं करना चाहिए, किसी न किसी का गाइडेंस तो ज़रूर चाहिए। ये आउटर त्राटक घर से बाहर आके करेंगे, इसलिए आउटर का नाम दिया हुआ, घर से बाहर। सपोज छत पे आइए, अपना आंगन में आइए, ये पूरा आउटर त्राटक स्काई को देख के करना, मतलब आँख पूरा ऊपर रहेगा स्काई में। इसमें तीन तरीके हैं। पहला वाला है मून त्राटक, जैसे मून आता है ना, मून, चांद, चांद पे फोकस करना है कंटिन्यूअसली।
ये भी अच्छा त्राटक है। और सेकंड वाला सूर्य त्राटक, सन त्राटक, सूर्य पे फोकस करना बहुत ही डिफ़िकल्ट है ये, इतना आसान नहीं है। आप ट्राई मत करिए बिना guidance of any guru. And third वाला स्टार त्राटक, स्टार त्राटक भी फिर भी ठीक है। तो स्टार्स को, नक्षत्र को हम फोकस करेंगे, ये वाला त्राटक। ये तीन आउटर त्राटक में आता है। टोटल हमने three types of major Tratak discuss करा। एक तो इनर त्राटक, सेकंड वाला मिडिल त्राटक, मिडिल में हमने डॉट और दिया वाला त्राटक और दर्पण वाला त्राटक डिस्कस करा। एंड आउटर त्राटक, आउटर त्राटक में हमने मून त्राटक, सन त्राटक और नक्षत्र स्टार त्राटक, ठीक है ना, ये पूरा सीख लिया। एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि आप जब भी ये त्राटक करना चाहते हैं पीसफुल एनवायरनमेंट में कूलली आराम से बिना हिले बैठना है। और एक त्राटक ही आप चूज़ करिए। त्राटक का मतलब कोई ना कोई ऑब्जेक्ट पे हम फोकस करना है। सपोज से आपने डिसाइड कर लिया डॉट त्राटक पे जाऊंगा यानी दिया त्राटक पे जाऊंगा, तो उसी पे स्टिक करिए। एक दिन ये कर लिया, एक दिन वो कर लिया, एक दिन इनर त्राटक कर लिया, ऐसे नहीं करना चाहिए। एक ही त्राटक पे आप फोकस करिए, डेली वही प्रैक्टिस करिए, इससे आपको बहुत सारे फ़ायदे होंगे। मैंने शुरू शुरू में बता दिया कि ये त्राटक से आई साइट इम्प्रूव होगा, इंसोम्निया प्रॉब्लम्स पूरा दूर करेंगे और कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा। यही नहीं है, और भी फ़ायदा है। ये तो स्ट्रेस बस्टर है, कुछ भी डिप्रेशन हो, स्ट्रेस हो, टेंशन हो, इसको दूर कर देता है और अपना will power, self confidence, आत्मविश्वास भी बढ़ाता है और फेस में एक चमक, एक स्पार्क आता है जो ये त्राटक करते हैं। तो इतने फ़ायदा है। मेरा डेली डेली काम ये है कि सुबह उठने के बाद पहले मैंने धूप में घूमती हूँ थोड़ा, बीस मिनट से तीस मिनट तक धूप में घूमती हूँ, उसमें विटामिन डी मिल जाता है, थोड़ा वॉकिंग भी हो जाता है। इसके बाद मैं घर में आके थोड़ा योगा करती हूँ। योगा के बाद प्राणायाम, प्राणायाम के बाद मेडिटेशन में मैं त्राटक ही लेती हूँ। त्राटक मुझे तो बहुत फेवरेट अच्छा लगता है। इसमें आ, कुछ इनविंसिबल पावर्स, कुछ तो पावर्स अंदर आ रहे हैं, ऐसे वो कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। आइस के लिए, नींद के लिए, हर एक बीमारी मैक्सिमम हमें हम ये त्राटक से दूर कर सकते हैं, इसलिए ये मेरा फेवरेट है। आप कब शुरू कर रहे हैं? मैं एक बता एक बात बताना भूल गई कि ये त्राटक मेडिटेशन कभी भी कर सकते हैं। ये नहीं है कि सुबह सुबह खाली पेट बैठना है या शाम को बैठना है, ऐसा कुछ नहीं। एनी टाइम कभी भी बैठ सकते हैं। बट मैं क्या करती हूँ, सारा काम शुरू में हो जाता बल्कि योगा करने के बाद एंड थोड़ा प्राणायाम के बाद त्राटक भी कर लेती। कट बट आपको जब टाइम मिलता है तब कर सकते हैं। ऑफिस में बैठे हो, घर में बैठे हो, काम कर रहे हो, कहीं जा रहे हो, कहीं भी कर सकते हैं आप। शुरू कर दीजिए आज ही।
कितने लोग शुरू कर रहे हैं? कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, मैं आपका कमेंट्स का इंतज़ार करूँगी। और एक महीने यानी पंद्रह दिन के बाद दोबारा आप इसका रिज़ल्ट कैसे है ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं वेट करते रहूँगी आपका, क्योंकि इसका फ़ायदा तो बहुत है अगर आप आप सीरियसली ट्राई करें तो, ठीक है ना। तो और एक टॉपिक के साथ आपके सामने आऊँगी, तब तक हमेशा अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते हुए हेल्दी अच्छा रहिए। Take care, good luck.